Hello everyone, welcome to Electrical Engineering MCQs। आज के सेशन में हम लोग इलेक्ट्रिकल केबल के ऊपर एक इंपॉर्टेंट सेशन ब्रीफली डिस्कस करने जा रहे हैं। आपने देखा होगा इलेक्ट्रिकल केबल के ऊपर हर एक एग्जामिनेशन में एक से दो क्वेश्चन आपको डेफिनेटली पूछे जाते हैं। उसी को ध्यान में रखते हुए हमने, और आप लोगों की काफ़ी ज़्यादा रिक्वेस्ट आई थी रिसेंटली मुझे, उसी को ध्यान में रखते हुए हमने एक इलेक्ट्रिकल केबल के ऊपर एक सेपरेट सेशन हमने आपके लिए प्रो, प्रोवाइड करा दिया है। ठीक है, इसमें हम लोग कंप्लीटली थियोरी डिस्कस करेंगे डिटेल में, जैसे कि conductor, insulation, serving, sheath, armouring, इसमें डिफरेंट डिफरेंट जो फैक्टर्स रहते हैं एग्जामिनेशन में, उसका डिस्टेंस और ये सारी चीज़ें हम लोग आपको एंड ऑफ the session सारी चीज़ें समझ में आएगी। जितना एग्जामिनेशन में आपको पूछा जाता है क्वेश्चंस, हम लोग सारे क्वेश्चंस आज के इसमें डिस्कस करने वाले हैं। अगर आप इस चाहते हो कि इसके डिपेंडेंट ट्वेंटी टू थर्टी क्वेश्चंस का एक सेशन में आपको एमसीक्यू टाइप में प्रोवाइड करा दूँ, तो प्लीज़ हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करेगा। आप लोगों का जितना अच्छा रिस्पॉन्स रहेगा उतने ही हम लोग क्विकली आपको इसका एमसीक्यू बेस्ड सेशन प्रोवाइड कर देंगे। बट हालांकि अगर आप ये भी सेशन देखते हो आपके सारे डाउट्स हैं वो कंप्लीटली क्लियर हो जाएंगे। बट मैं आपको एमसीक्यू से बेस्ट इसलिए सजेस्ट कर रहा हूँ क्योंकि आपको क्वेश्चन किस तरीके से पूछे जाते हैं उसकी प्रोबेबिलिटी आपको वहाँ पे ज़्यादा देखने को मिलती है। बट ये सेशन आपको स्किप नहीं करना है, सारी चीज़ें हमने इसमें डिटेल में एक्सप्लेन की है। तो चलिए चलिए हम लोग सेशन को शुरू करते हैं विदाउट एनी फर्दर डिले। और मैं साथ साथ बता दूं, काफ़ी सारे स्टूडेंट्स ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो आप प्लीज़ सब्सक्राइब करें अगर नए स्टूडेंट्स हो, और नोटिफिकेशन बेल को क्लिक करिएगा सो that हम लोग जब भी आपके लिए सेशन प्रोवाइड कराते हैं तो आपको सबसे पहले उसका नोटिफिकेशन मिल सके। और आपको हमारे नॉन टेक्निकल चैनल COACHIFY को भी सब्सक्राइब करना होगा। तो let's begin the session. सबसे पहले तो हमें इसकी नेसेसिटी जाननी होगी, ठीक है, कि हमें इलेक्ट्रिक केबल्स की ज़रूरत क्यों रहती है। इलेक्ट्रिक केबल्स के लिए हमें सबसे पहले तो ओवरहेड ट्रांसमिशन जो हमारा होता है, ओवरहेड जो ट्रांसमिशन, इसके कुछ ड्रॉबैक्स रहते हैं। हम लोग कुछ एप्लीकेशंस में ओवरहेड ट्रांसमिशन यूज़ नहीं कर सकते और उसके कुछ ड्रॉबैक्स रहते हैं, उसी को ओवरकम करता है हमारे underground cables, that means electric cables. इसके एडवांटेजेस क्या क्या है, सबसे पहले तो वो हमें डिस्कस करना पड़ेगा, ठीक है। इसके एडवांटेजेस है less liable for damage due to storms, storm से हमें हमें ये प्रोटेक्ट करता है। लाइटनिंग स्ट्रोक कहाँ पे आज ज़्यादा आते हैं, आपने देखा होगा ओवरहेड ट्रांसमिशन लाइंस पे ही ज़्यादा आते हैं, ठीक है, क्योंकि एक्सपोज रहता है हमारे एटमॉस्फेयर में। ओके, मेंटेनेंस कॉस्ट इसका काफ़ी कम है। ओवरहेड ट्रांसमिशन लाइन के लिए जो कंडक्टर बेयर कंडक्टर रहते हैं ओपन रहते हैं, ठीक है, इसलिए ये इसमें मेंटेनेंस कॉस्ट की ज़्यादा हमें रिक्वायरमेंट रहती है, इसलिए जो मेंटेनेंस कॉस्ट है केबल्स का इसका कम रहता है। Less chances of fault, chances of fault भी इसमें इलेक्ट्रिकल केबल्स में कम रहते हैं। स्मॉलर स्मॉलर वोल्टेज ड्रॉप, ये भी एक हमारा एडवांटेजेस है। एंड बेटर जनरल अपीयरेंस, ये दिखने में काफ़ी नीट एंड क्लीन लगता है आपको, ओवरहेड कंडक्टर्स जैसा हमें ये दिखाई नहीं देता, ठीक है। ये तो हो गया इसके कुछ एडवांटेजेस। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं इलेक्ट्रिक केबल्स के साथ अपने कुछ डिसएडवांटेजेस भी है, वो भी आपको मैं डिस्कस कराऊंगा आने वाले स्लाइड्स में। सबसे पहले अगर हम लोग डिसएडवांटेज डिस्कस करते हैं तो इसका फॉल्ट लोकेशन जो है, वो हमें फाइंड आउट करने के लिए काफ़ी ज़्यादा दिक्कत होती है। ये सबसे ज़्यादा मेन डिसएडवांटेज है, ये कभी कभी एग्जामिनेशन में पूछा जाता है, ठीक है। और अगर हम लोग इलेक्ट्रिक केबल्स को क्लासीफाई करें तो ये कुछ इस तरीके से क्लासीफाई हम, हम लोग कर सकते हैं। जैसे अगर आपका लो टेंशन केबल आता है, ठीक है, ये हंड्रेड परसेंट एग्जामिनेशन में जो एग्जामिनेशन में पूछा जाएगा वो मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। ये हंड्रेड परसेंट इसमें से एक क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है, कि उसके वोल्टेज लेवल आपको पूछे जाते हैं, तो इसको ध्यान से देखना होगा, ठीक है। लो टेंशन केबल्स में अप टू थाउजेंड वोल्ट तक हमारा रहता है। हाई टेंशन केबल आता है हमारे पास, उस पर eleven K V, that means eleven thousand volts तक हम लोग इसको यूज़ करते हैं। देन सुपर टेंशन आता है तो उसमें twenty two K V to thirty three K V के बीच में हमारा वो केबल लाई करता है। देन उसके बाद में extra high tension E H T cables का वोल्टेज रेटिंग आपको अगर पूछा जाए एग्जामिनेशन में तो आपको मार्क करके आना है thirty three K V to sixty six K V. Then हमारे पास में extra super extra super voltage cable आता है तो वो बियॉन्ड वन थर्टी टू के वी के लिए हम लोग उसको यूज़ करते हैं। हालांकि इसकी कुछ लिमिटेशंस भी रहते हैं, बट आपको ये वोल्टेज की वैल्यूज़ ध्यान में रखना होगा, ठीक है। Classification low tension, high tension, super tension, extra high tension and extra super voltage cables, okay. ये क्लासिफिकेशन इंपॉर्टेंट है, इसमें से एक क्वेश्चन आप, आपको पूछा जा सकता है, ठीक है। जहाँ जहाँ मैं आपको बता दूँ क्वेश्चंस पूछे जाते हैं वो मैं आपको इंपॉर्टेंट मार्क करके बताता हूँ, वो आपको सारे ध्यान में रखने होंगे, ठीक है। तो ये तो हो गया अभी हमारे एडवांटेजेस और उसका हमने क्लासिफिकेशन किया, हमने अंडरग्राउंड केबल्स को किस तरीके से क्लासीफाई किया, ओके। अभी तो हमें सबसे पहले तो कंस्ट्रक्शन देखना होगा। आपने काफ़ी बार ये इमेज देखा होगा, ठीक है। इसमें आपको जो केबल का कंस्ट्रक्शन है, आप आपको मैं ब्रीफली एक्सप्लेन करता हूँ, फिर हम लोग डिटेल में वन बाय वन सारी चीज़ें एक्सप्लेन करेंगे। ये रियल टाइम जो आपका प्रैक्टिकल इलेक्ट्रिक केबल ये कुछ इस तरीके से दिखाई देता है, ठीक है। इसमें से आप इसके अगर इमेज ध्यान में रख लेते हो तो आपको सारे जो टर्मिनोलॉजीज मैं आगे आगे चल के एक्सप्लेन करूँगा आपको सारे समझ में आएंगे। ये तो हो गए यहाँ पे जो कॉपर के कंडक्टर्स है, ठीक है। देन हमारा पास इंसुलेशन है यहाँ पे, देन हमारे पास में ये जो फिलर है इसके बीच में, देन हमारी शीथ है, देन आर्मरिंग है, देन हमारा आउटर शीथ है, ठीक है। ये एक इमेज आप ध्यान में रखिएगा, इसमें कंस्ट्रक्शन है। देखिए सबसे पहले तो हमारा कंडक्टर है, इंसुलेशन, बेडिंग एंड सर्विंग, ये हम लोग सारी चीज़ें डिस्कस करते हैं। फिलहाल अभी आप इसको ध्यान में रखिएगा, ठीक है। सबसे पहले अभी हमारे पास हम लोग आते हैं हमारे कंस्ट्रक्शन ऑफ केबल पे। तो उसमें सबसे पहले हमारा फैक्टर टर्म क्या रहती है, ये हमारे कंडक्टर। कंडक्टर्स ही हमारा एक इंपॉर्टेंट फैक्टर है जिसमें से हमारा इंपॉर्टेंट पार्ट है, जिसमें से हमारा करंट या फिर पावर हमारा ट्रांसमिट होता है। ये जो कंडक्टर्स रहते हैं ये हमारे कॉपर के रह सकते हैं या फिर एल्यूमिनियम के, ये एल्यूमिनियम का रहेगा या फिर कॉपर का रहेगा, ठीक है। ये दो टाइप के इसके आ, हमारे मटेरियल्स ही हम लोग इसको यूज़ करते यूज़ करते हैं क्योंकि हमारी उसकी कंडक्टिविटी काफ़ी ज़्यादा रहती है, कॉपर की कंडक्टिविटी काफ़ी ज़्यादा रहती है एज़ कंपेयर टू एल्यूमिनियम के। हम लोग एल्यूमिनियम भी यूज़ करते हैं डिपेंडिंग अपॉन द एप्लीकेशन. इन दोनों मटेरियल्स की मेटल्स की कंडक्टिविटी काफ़ी ज़्यादा रहती है, इसलिए हम लोग इसमें कॉपर और एल्यूमिनियम यूज़ करते हैं इलेक्ट्रिकल करंट या फिर पावर करंट कैरी करने के लिए, ठीक है। अब इसमें क्लासिफिकेशन भी आते हैं। सबसे पहले तो सॉलिड कंडक्टर हो गया, ठीक है, सॉलिड कंडक्टर आ सकता है। उसके बाद में स्टैंडर्ड, ये हो गया standard, then flexible and extra flexible, these are the classification of conductor. That means ये हमारे क्लासिफिकेशन है कंडक्टर्स के, जो उसमें से हमारा पावर कैरिंग करता है, ठीक है। That means conductors are the only power carrying path in the power cable. ये पावर केबल के अंदर कंडक्टर्स के थ्रू ही हमारा पावर कैरी होता है, ठीक है, जो हमें ट्रांसमिट करना रहता है, ठीक है। एक तो वो कॉपर के रह सकते हैं या फिर एल्यूमिनियम के रह सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास क्या आता है, इंसुलेशन। देखिए यहाँ पे मैंने आपके इमेज के फॉर्म में मैंने आपको समझाने की कोशिश की, आप ध्यान से देखिएगा। ये तो हमारा हो गया हमारा कंडक्टर। अभी हमने यहाँ पे देखा इंसुलेशन। देखिए इस कोर को, इस कंडक्टर्स के केबल को जो सराउंडेड है, इसी को हम लोग कहते हैं इंसुलेशन, ठीक है। This nothing but insulation. और हम लोग उसको डिफरेंट कलर से कोड करते हैं सो that हम लोग उसका फेज या फिर हम लोग उसका करंट कैरिंग कंडक्टर है हम लोग उसको आइडेंटिफाई कर पाए। Insulation provided on the cables are mainly of materials. उसमें से हमारे पास जो इंसुलेशन हमने प्रोवाइड किया है ये तो हमारा पीवीसी रहता है। इसका फुल फॉर्म क्या है, polyvinyl chloride, XLP cross linked polyethylene, that means XLP का क्या है, XL that means cross link polyethylene, polyethylene और देन हमारे पास रबर। हम लोग ये तीन तरीके के मटेरियल्स रहते हैं इंसुलेशन के लिए। अब आपको एग्जामिनेशन में कुछ इस तरीके से क्वेश्चन आएगा कि हम लोग इंसुलेशन के लिए कौन से कौन से मटेरियल यूज़ करते थे। इसमें से आपको कुछ चार ऑप्शंस प्रोवाइडेड रहेंगे, उसमें से डिफरेंट डिफरेंट मटेरियल्स में से अगर आपको पीवीसी, एक्सएलपी, रबर आता है तो उसमें से आपको एक सिलेक्ट करना होगा, ठीक है। अगर तीनों भी आते हैं तो ऑल ऑफ the above आपका इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा। इस तरीके से क्वेश्चंस आपको एग्जामिनेशन में देखने को मिल सकते हैं। अभी cores are identified by the colour coding by using different colours of on insulation और by number printing on the cores. इस कोर्स के ऊपर एक नंबर प्रिंटेड रहते हैं हमारे पास कुछ, या फिर इसका कलर कोडेड किया रहता है सो that हम लोग आइडेंटिफाई कर सकें। देखिए जैसे कि अगर यहाँ पे रेड कलर से है तो ये हम लोग आर फेज के लिए, येलो फेज के लिए, यहाँ पे न्यूट्रल के लिए हम लोग यूज़ करेंगे, और ये ब्लू के लिए ब्लू फेज, ठीक है। ये एक हमारा मल्टी कोर केबल है, ठीक है। तो ये तो हो गया हमारा इंसुलेशन। अभी इसमें मैक्सिमम ऑपरेटिंग टेम्परेचर पे एक क्वेश्चन पूछा जाता है, वो मैं आपको चार्ट बता देता हूँ, ठीक है। That means maximum operating temperature of various insulating materials are this. ये इंपॉर्टेंट चार्ट है, ठीक है, इसको आप पढ़ के जाना होगा एक बार। पीवीसी टाइप ए के लिए मैक्सिमम ऑपरेटिंग टेम्परेचर 75, टाइप बी के लिए 85, टाइप सी के लिए 85 degree centigrade, XLP cross linked polyethylene के लिए 90 डिग्री सेंटीग्रेड हमारा मैक्सिमम ऑपरेटिंग टेम्परेचर है इसका, इतने टेम्परेचर तक वो सस्टेन कर सकते हैं। रबर E P R E one के लिए 90 डिग्री सेंटीग्रेड एंड अदर के लिए 150 डिग्री सेंटीग्रेड तक वो आपका मैक्सिमम टेम्परेचर सस्टेन कर सकता है। तो ये तो अभी हमने डिस्कस कर लिया इंसुलेशन। मैं आपको रिवाइज कर देता हूँ। सबसे पहले हमने क्या डिस्कस किया, कंडक्टर, देन हमने डिस्कस किया अभी इंसुलेशन। अभी हम लोग क्या डिस्कस करेंगे, अभी हम लोग इंसुलेटिंग मटेरियल की प्रॉपर्टी। इसमें से कभी-कभी एक क्वेश्चन ऐसा बना पूछ लेता है कि इसकी जो प्रॉपर्टीज़ है ये कौन सी प्रॉपर्टीज़ होनी चाहिए। सबसे पहले तो हाई रेजिस्टिविटी, उसकी रेजिस्टिविटी काफ़ी ज़्यादा रहनी चाहिए, उसकी डायलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ लो रहती है, हाई रहती है, इसके ऊपर एक, एक क्वेश्चन पूछा जाता है। तो it should have a high dielectric strength, okay. जो इंसुलेशन हम लोग यूज़ करते हैं केबल के अंदर उसका डायलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ हाई होना चाहिए, ओके।
देन हमारी इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी प्रॉपर्टी आती है जो है लो थर्मल कोएफिशिएंट। उसका थर्मल कोएफिशिएंट है वो लो होना चाहिए। वाटर एब्सॉर्ब नहीं करना चाहिए क्योंकि इसने अगर वाटर एब्सॉर्ब कर लिया तो ये शॉर्ट सर्किट होने के काफ़ी ज़्यादा चांसेस रहेंगे। लो परमिटिविटी होनी चाहिए, नॉन इन्फ्लेमेबल होने चाहिए। दैट मीन्स अगर यहाँ पे अगर आउटर साइड में अगर फायर बर्न होती है या फिर फायर से अगर इसको डैमेज नहीं होना चाहिए, ये इसी का मीनिंग है, नॉन इन्फ्लेमेबल, जलना नहीं चाहिए ये, ठीक है। केमिकली स्टेबल होना चाहिए, केमिकल आउटर केमिकल्स से इसके कोई इसके ऊपर कुछ इफेक्ट नहीं होना चाहिए, उसकी मैकेनिकल स्ट्रेंथ भी ज़्यादा रहनी चाहिए। High viscosity at impregnation temperature, ये इसका इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी है। और उसमें कैपेबिलिटी होनी चाहिए to withstand high rupturing voltage, H R C, high rupturing high high rupturing voltage जो है एच आर वी, उसने सस्टेन करना चाहिए। एंड देन लास्ट हमारी प्रॉपर्टी आती है high tensile strength and plasticity. इसकी टेंसाइल स्ट्रेंथ और प्लास्टिसिटी ये ज़्यादा होनी चाहिए। इसमें से आपको एक ना एक क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है, कि इसकी इंसुलेटिंग मटेरियल की कौन सी प्रॉपर्टी होनी चाहिए। तो आप ये सारी चीज़ें ध्यान में रखिएगा, ओके। देन हमारे पास आता है इनर शीथ, ठीक है, जो आपने यहाँ पे देखा होगा इनर शीथ, दैट मीन्स देखिए मैं यहाँ पे बता दूँ, ओके, ये हो गया हमारे इनर शीथ। यहाँ पे मैंने अभी ऑलरेडी एक्सप्लेन किया, this is nothing but a inner sheath, okay. That means this portion of a cable is also known as inner sheath and it is mostly use in the core cable. Core cables के हम लोग इसमें यूज करते हैं and it works as a binder for insulated conductors together in the multi core power cables. ये एज अ बाइंडर करके भी काम करता है, इसको प्रॉपरली बाइंड करके रखने का भी काम करता है। और इसमें हमारे पास पीवीसी और रबर, ये हमारे इनर शीथ हमारे पास दो मटेरियल्स है। तो दैट मीन्स अगर क्वेश्चन ऐसा पूछा जाए आपको एग्जामिनेशन में कि हम लोग इनर शीथ कौन से कौन से मटेरियल्स का यूज़ करते हैं, तो हमारे पास आएगा आंसर पीवीसी या फिर रबर, ओके। ये तो अभी हमने डिस्कस कर लिया इनर शीथ। अभी हमारे पास एक इंपॉर्टेंट जो इसमें फैक्टर है वो है हमारा आर्मरिंग। आर्मरिंग हम लोग किसके लिए करते हैं, ठीक है। अगर आपने इस इमेज में आप ध्यान से देखोगे, देखिए सारी चीज़ चीज़ें मैं आपको प्रैक्टिकली समझा रहा हूँ, सो दैट आप अगर इंडस्ट्री में अगर ये सारी चीज़ें अगर नोट भी करते हो, अगर आपने कोई प्रैक्टिकल केबल भी दिख लिया तो आपको आइडेंटिफाई करते आना चाहिए। ये सेशन लेने का मकसद यही है कि आपको सिर्फ एग्जामिनेशन के लिए भी नहीं, बट मैं आपको प्रैक्टिकल अप्रोच के लिए भी ये सारी चीज़ें बता रहा हूँ, ठीक है। आर्मरिंग दैट मीन्स ये जो यहाँ पे मेटल के बास आपको दिख रहा है, ठीक है, यही इसी को हम लोग कहते हैं आर्मरिंग, ठीक है। It is a process by it is a process which is done mainly for providing earthing shield to the current carrying conductor. ये एज अ अर्थिंग शील्ड करके भी इसको काम करता है, okay. And it provides extra mechanical protection. ये काफ़ी स्ट्रॉन्ग रहता है और हमारे जो इन इनर कोर है या फिर कंडक्टर्स है कॉपर के, इसको प्रोटेक्ट करने के लिए मैकेनिकल प्रोटेक्शन ही देता है। सबसे इसकी इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी क्या हो जाएगी, मैकेनिकल प्रोटेक्शन। आप चिंता ना करें, अगर आपको चाहते हो कि हम लोग ट्वेंटी टू थर्टी क्वेश्चन एक टॉपिक के ऊपर लिया जाए तो हम लोग जल्दी से जल्दी वो कवर करेंगे, सो दैट आपको एमसीक्यू के फॉर्म में आप लोग सारे रिवाइज कर पाऊंगे। आप इस सेशन को पहले तो ध्यान से पढ़ लेना है, एक या दो दिनों के अंदर हम लोग एमसीक्यूज को भी डिस्कस कर लेंगे, ठीक है। मैकेनिकल प्रोटेक्शन वो प्रोवाइड करते हैं आर्मरिंग। बेसिक आर्मरिंग का जो फंक्शन क्या होता है, आर्मरिंग। और मैं आपको ये भी बात बता दूं, ये क्वेश्चन कुछ इस तरीके से भी पूछा जाता है। M S C D C L J में क्वेश्चन पूछा गया था कि जो शीथ, ये जो बाइंडिंग टेप है या फिर अगर हम हम लोग अगर बात करते हैं जैसे कि आर्मरिंग है, ये किन दो लेयर्स के बीच में रहता है, तो ये हमारे पीवीसी शीथ और हमारे पीवीसी इनर शीथ के बीच में रहता है, ठीक है। तो ये कुछ इस तरीके से भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। I hope आपको क्वेश्चन समझ में आया होगा कि जो हमारे लेयर्स है वो एक दूसरे के ऊपर रहते हैं, जैसे आउटर शीथ हो गया, हमारा बाइंडिंग टेप हो गया, देन हमारे पास स्टील आर्मरिंग है, देन पीवीसी इनर शीथ है, देन फिलर है, देन बाइंडिंग टेप है, एक्सएलपी इंसुलेशन, देन हमारे पास कंडक्टर। तो आपको कंडक्टर की लेयर जो है, पर्टिकुलर लेयर जो वो किसके बीच में लाई करती है, ये भी ध्यान में रखना होगा। दैट मीन्स किन दो लेयर्स के बीच में वो लेयर आती है, इसके ऊपर भी एक क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। अगर आप एग्जामिनेशन एग्जामिनर चाहे तो कुछ इस तरीके से भी क्वेश्चन फ्रेम करा देता है। ये सारी चीज़ें मैं आपको प्रोबेबिलिटीज़ आपको सारी बताता हूँ कि किस तरीके से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इसलिए सेशन को ध्यान से देखना रहता है आपने, ठीक है। There are mainly G I wire armouring and G I steel strip armouring. Strip के भी आर्मरिंग रहते हैं, जैसे यहाँ पे वायर्स है वैसे वहाँ पे नॉर्मल स्ट्रिप वायरिंग रहते हैं, अगर आपने वो देखे होंगे तो, ठीक है। तो जी आई वायर आर्मरिंग रहता है या फिर जी आई स्टील स्ट्रिप आर्मरिंग रहता है, और ये मैकेनिकल प्रोटेक्शन प्रोवाइड करता है और एज अर्थिंग शील्ड करके भी वर्क करता है, ठीक है। तो ये तो हो गया हमारा आर्मरिंग, इसी को हम लोग कहते हैं आर्मरिंग, यहाँ पे आप देख सकते हो, ठीक है। आई होप आपको यहाँ तक समझ में आया होगा। देन नेक्स्ट है हमारे पास में last PVC polyvinyl chloride outer sheath, जो यहाँ पे ये जो पोर्शन है, ठीक है, this black portion is known as a outer sheath, ठीक है। It is the outermost cover for the cable and usually the usually of the same material of the bedding. जो बेडिंग रहते हैं हमारा, इसका सेम मटेरियल रहता है हमारा PVC outer sheath, and it is provided over the armour for the overall mechanical weather and chemical electrical protection, ठीक है। ये हमारे सबसे आउटर में रहता है। इसके बाद में हमारे पास बेडिंग है, ठीक है। इसके बाद हमारे पास ये आर्मरिंग है, सॉरी टू से, इसमें हमारा यहाँ पे आर्मरिंग है। आर्मरिंग के जस्ट ऊपर जो रहता है हमारा सबसे आउटर मोस्ट कवर, उसी को हम लोग कहते हैं आउटर शीथ, ठीक है। And it is a protection offered by cable mechanically. ये हमारा मैकेनिकल प्रोटेक्शन प्रोवाइड करता है, एक्स्ट्रा मैकेनिकल प्रोटेक्शन प्रोटेक्शन हमारा प्रोवाइड कर रहा था इस केबल को। ओके, तो यहाँ तक हमने कंडक्टर से लेते हुए, इंसुलेशन से लेते हुए, बेडिंग से लेते हुए, हमने आर्मरिंग से और आउटर शीथ तक सारे पॉइंट्स कवर करा लिए, ठीक है। ये आउटर शीथ क्या है, हमारा आउटर मोस्ट कवर है, और ये हमें mechanical, weather conditions, chemical and electrical short circuit या फिर इलेक्ट्रिकल से हमारे इंसुलेट करता है हमारे आउटर शीथ, हमारे इनर कोर्स को, इनर मटेरियल्स को, ठीक है। तो ये तो हो गया हमारा आउटर शीथ, ठीक है। अभी हम लोग क्या डिस्कस करेंगे, पीवीसी आउटर शीथ के जो एडवांटेजेस है, डिसएडवांटेजेस है डिफरेंट मटेरियल्स के, ठीक है। जो आउटर शीथ में हम लोग डिफरेंट मटेरियल यूज़ करते हैं, जैसे पीवीसी हो गया, पॉलीइथिलीन, क्रॉस पॉलीइथिलीन जो है हमारा, ये एडवांटेजेस हम लोग डिसएडवांटेजेस डिस्कस कर लेते हैं। पीवीसी क्या है, ये चीप है, सस्ता है, ड्यूरेबल है और वाइडली अवेलेबल। पीवीसी हम लोग काफ़ी वाइडली अवेलेबल, बट इसके डिसएडवांटेजेस क्या है, अगर हम लोग आउटर शीथ करके एज अ वर्क करते हैं, उसको यूज़ करते हैं, तो इसकी हाईएस्ट डायलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ है, वो मेल्ट हो जाता है हाई टेम्परेचर पे एंड इट कंटेन्स हैलोजेंस। और मैक्सिमम ऑपरेटिंग टेम्परेचर कितना है, 70 डिग्री सेंटीग्रेड है हमारे जनरल पर्पस के लिए और 85 डिग्री सेंटीग्रेड है हीट रेजिस्टिंग पर्पस के लिए। पॉलीइथिलीन हम लोग लो लोएस्ट डायलेक्ट्रिक लॉसेस है इसके, हाई इनिशियल डायलेक्ट्रिक स्ट्रेंथ है इसकी, बट इसके ड्रॉबैक क्या है, it is highly sensitive to water treeing, material breaks down at a high temperature, ये हाई टेम्परेचर पे ब्रेक डाउन हो जाता है और इसका मैक्सिमम ऑपरेटिंग टेम्परेचर वो डिपेंड करता है एप्लीकेशन पे। क्रॉस लिंक पॉली पॉलीइथिलीन पे जो एडवांटेजेस है उसके वो है हमारा low dielectric losses, improved material. देखिए ये काफ़ी एक बार ध्यान, इसको स्किप मत करिएगा, इसमें से एक क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ठीक है। Low dielectric losses, improved material properties at a high temperature, इसके एडवांटेजेस हो गए। और इसकी ड्रॉबैक्स जो है, it does not melt but thermal expansion occur, ये हमारा मेल्ट नहीं होता लेकिन इसके एक्सपांशन जो है थर्मली अगर हम लोग टेम्परेचर प्रोवाइड करा दें इसको हाई टेम्परेचर पे तो वो मेल्ट होना शुरू कर जाता है, ठीक है। दैट मीन्स वो एक्सपांड होना चालू होती है, मेल्ट नहीं होता, एक्सपांड होता है। And it is medium sensitive to the water treeing, that means वो सेम ही रहता है बट इसका ऑपरेटिंग टेम्परेचर जो है 90 डिग्री सेंटीग्रेड है। अभी हमारे पास में नेक्स्ट मटेरियल कौन सा आता है, ये आता है हमारे पास EPR, which is ethylene propylene rubber. EPR that means ethylene propylene rubber. इसकी क्या एडवांटेजेस है, it is flexible, more flexible, increase flexibility, reduce thermal expansion and low sensitivity to the water treeing. And उसकी ड्रॉबैक है मीडियम हाई डायलेक्ट्रिक लॉसेस रहते हैं और require inorganic filler additives. Operating temperature कितना है मैक्सिमम 90 डिग्री सेंटीग्रेड। और देन हमारे पास में आता है पेपर या फिर ऑयल, उसकी एडवांटेजेस है low medium dielectric losses, not harm by DC testing, known history of for reliability, ये काफ़ी ज़्यादा रिलायबल है और इसका वेट ज़्यादा रहता है, कॉस्ट भी ज़्यादा है इसकी, require hydraulic pressure pumps for insulating fluid and difficult for repair, degrades with the moisture, ये इसके ड्रॉबैक हो गया। और इसका मैक्सिमम ऑपरेटिंग टेम्परेचर है 70 डिग्री सेंटीग्रेड, ठीक है। ये आपको मैंने एक दो जो एक केबल्स है H type and H S L type के केबल है, ये आपको मैंने इमेज प्रोवाइड करा दी, ये मैं आपको पीडीएफ में प्रोवाइड करा दूंगा, ठीक है। देन हमारे पास में जो केबल लेइंग और इंस्टॉलेशन आता है, इसके लिए आईएस कोड ये आप ध्यान में रखिएगा, ये एग्जामिनेशन में एमसीक्यू के फॉर्म में पूछा जाता है, ठीक है। अगर इंडियन स्टैंडर्ड 1255-1983 का केबल लेइंग और इंस्टॉलेशन, दैट मीन्स अगर हमारे पास केबल लेइंग और इंस्टॉलेशन होती है तो उसमें से कौन सा आईएस कोड पूछा जाता है, तो ये है हमारा IS 1255-8 1983, ठीक है। इसमें अलग अलग मेथड्स है केबल लेइंग के, दैट मीन्स अगर हम लोग केबल को कैसे ले करते हैं ग्राउंड के अंदर डिफरेंट डिफरेंट वे से, तो उसके कौन से कौन से, सबसे पहला था हमारा डायरेक्ट लेइंग इन ग्राउंड, डायरेक्टली हमने केबल जो है, ठीक है, ग्राउंड के अंदर गाड़ दिए, ग्राउंड के अंदर ले डाउन कर दिए, ग्राउंड के अंदर बरी कर दी, ठीक है। नेक्स्ट है हमारे पास में ड्राइंग इन डक्ट, आपने ये देखेंगे जो डक्ट्स रहते हैं उसके थ्रू हम लोग पास ऑन करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं हमारे पास में laying in racks in the air, ये थ्रू रैक्स जो रहती है डिफरेंट डिफरेंट एक पर्टिकुलर हाइट पे, उसमें से हम लोग केबल को इंस्टॉल कर सकते हैं। देन हमारे पास में आता है laying on a rack inside a cable tunnel, एक पर्टिकुलर केबल टनल के अंदर से जाके हुए जो हायर बड़ी इंडस्ट्रीज रहते हैं उसमें ये यूज़ होता है।
एक केबल टनल के अंदर हुई, इसमें से हम लोग हमारे केबल्स को कैरी कैरी आउट कर सकते हैं। Then हमारे पास में लास्ट आता है along the buildings on the structure. Building के अगर अलोंग अगर, अगर अपने पर्टिकुलर सेक्शन प्रोवाइड करा दिए, इस पर स्पेस प्रोवाइड करा दिए, इसके अगर अलोंग आप केबल को ले डाउन करते हैं तो उसको ये हमारा फिफ्थ ये जो टाइप आ जाएगा, ठीक है, type of cable laying and installation. और इसमें से आपको एग्जामिनेशन में क्या पूछा जाता है मैं आपको बताता हूँ। जो laying direct in a ground पे जो आपके desired minimum depth of laying रहे, ये हंड्रेड परसेंट पूछा जाता है इसके ऊपर एक क्वेश्चन, ठीक है। मैं आपको बता दूं केबल्स एक ऐसा अंडरग्राउंड केबल एक इतना टॉपिक है कि हम लोग एक से दो घंटे का भी सेशन इसमें कम गिरेगा, बट लेकिन मैं आपको फॉर द एग्जामिनेशन आपको जितना एग्जामिनेशन में एक्यूरेट प्रॉपर ऑप्टिमाइज तरीके से मैं आपको प्रोवाइड करा दूँ, यही सारा चीज़ मैं, यही मेरा टारगेट रहता है कि मैं आपको जितना एग्जामिनेशन के लिए काम में आता है, जो क्वेश्चंस पूछे जाता है वो मैं आपको प्रोवाइड करा दूँ, instead of going for a long theory lectures, ठीक है। तो ये बात ध्यान में रखिएगा, डिजायर्ड मिनिमम डेप्थ कितना रहता है लेइंग फ्रॉम अ ग्राउंड। ये जो मेथड है हमारा केबल इंस्टॉलेशन का, from surface to the top of the cable. ये जो सरफेस है हमारा, ये मान लो ग्राउंड है, यहाँ से लेके केबल यहाँ से ले डाउन हो रहा है, पास ऑन हो रहा है, ठीक है। तो उसमें जो डिफरेंट डिफरेंट केबल के टाइप रहेंगे उसका डेप्थ कितना होना चाहिए, ये हंड्रेड परसेंट एग्जामिनेशन में क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। हाई वोल्टेज केबल है थ्री पॉइंट थ्री के वी या फिर इलेवन के वी का रेटिंग का, तो वो उसमें डेप्थ कितना होना चाहिए, जीरो पॉइंट नाइन मीटर्स का हमारे पास डेप्थ होना चाहिए। अगर हाई वोल्टेज केबल है ट्वेंटी टू, ये रेटिंग ध्यान में रखिएगा आप, ठीक है, ट्वेंटी टू टू थर्टी थ्री के वी का रेटिंग है तो वन पॉइंट जीरो फाइव मीटर ध्यान में रखिएगा। Low voltage and control cable है तो पॉइंट सेवेंटी फाइव मीटर्स है। रोड क्रॉसिंग्स पे आपका वन मीटर का मिनिमम जो डेप्थ होना चाहिए, ठीक है, ज़मीन से हमारा मिनिमम डेप्थ, और रेलवे क्रॉसिंग से हमारा वन मीटर का डेप्थ होना चाहिए, ठीक है। That means अगर ये अपना यहाँ पे ग्राउंड है, इसका मिनिमम डेप्थ कितना होना चाहिए ये हमें बताता है लेइंग डायरेक्ट इन ग्राउंड। अगर आप डायरेक्टली ग्राउंड में केबल को कैरी ऑन कर रहे हैं तो इतना आपका मिनिमम डिस्टेंस होना चाहिए, ठीक है, मिनिमम डेप्थ होना चाहिए, ठीक है। इसके बाद में एक और क्वेश्चन पूछा जाता है आपको कि हमारा डिजायर्ड मिनिमम क्लियरेंस वैल्यूज जो कि power cable to power cable के बीच में होने चाहिए, power cable to control cable के बीच में होने चाहिए, पावर टू कंट्रोल केबल या फिर power cable to gas supply या फिर वाटर सप्लाई जो हमारे अंडरग्राउंड रहता है उसमें से जो हॉरिजॉन्टल क्लियरेंस रहता है आपका, ठीक है, वो कितना होना चाहिए, तो वो होना चाहिए आपका पॉइंट टू मीटर्स अगर आपका पावर केबल है और उसी के बाद में कंट्रोल केबल है, पावर केबल है और कंट्रोल केबल है same, okay, that means power cable to control cable के लिए हमारे पास पॉइंट टू मीटर्स का क्लियरेंस वैल्यू आना चाहिए। Power cable to communication cable है, यहाँ पे कम्युनिकेशन केबल चाहिए था, कम्युनिकेशन केबल के लिए हमारा जो क्लियरेंस वैल्यू आता है वो पॉइंट थ्री मीटर्स का है, and power cable to gas supply water supply के लिए पॉइंट थ्री मीटर्स का। इसमें से आपको एक क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ठीक है। पावर टू पावर केबल के लिए हमारे कुछ नेसेसरी क्लियरेंस की जरूरत नहीं, बट हाँ, इसमें से हमें क्लियरेंस अगर अच्छा रहे, क्लियरेंस रहेगा तो हमारी करंट कैरिंग कैपेसिटी पे इसमें काफ़ी असर पड़ सकता है, ठीक है।
तो ये थे हमारे सारे इंपॉर्टेंट टर्मिनोलॉजीज जो हमें केबल्स के, अंडरग्राउंड केबल्स के ऊपर ध्यान में रखने होंगे। इसमें से आपको एक क्वेश्चन, एक से दो क्वेश्चन एग्जामिनेशन में पूछे जा सकते हैं। इसका एमसीक्यू बेस्ड सेशन चाहिए तो प्लीज़ हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए। आपका जितना अच्छे से रिस्पॉन्स हमें मिलेगा कमेंट बॉक्स कमेंट सेक्शन में, उतना ही जल्दी मैं आपको एमसीक्यू सेशन आपको प्रोवाइड करा दूंगा, ठीक है। अगर आपको थियोरी सेशन से सफिशिएंट है तो आप वैसा भी आप हमें बता सकते हैं, ठीक है। आपको मैं बता दूं, हमने कल ही एक जो महा मेट्रो रिक्रूटमेंट के लिए जो नोटिस आया, मैंने हमारे चैनल COACHIFY पे ऑलरेडी अपलोड कर दिया, उस पर आपको जाके देखना होगा। काफ़ी इंपॉर्टेंट रिक्रूटमेंट है, 139 वैकेंसीज के लिए वो आया है। इसका PDF मैं जल्दी प्रोवाइड करा दूंगा। ओके, आप हमारे इंस्टाग्राम पेज पे भी फॉलो कर सकते हैं, सारे जो लिंक्स है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करा दूंगा, ठीक है। अब हमारे नए चैनल को यहाँ पे क्लिक करके भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। So guys, for the next time I will see you and have a nice day.